Hello dear students, today we will discuss about uh, tetralogy of Fallot. तो Tetralogy of Fallot जो है commonest cyanotic congenital heart disease है, जिसमें कि चार चीज़ें जो है, चार पैथोलॉजीज या चार पर्टिकुलर components रहते हैं, इसलिए टेट्रा वर्ड यूज़ किया गया है। तो Tetralogy of Fallot जो है फैलेट ने दी थी, इसलिए इसको बोलते हैं Tetralogy of Fallot, जो कि commonest cyanotic congenital heart disease बच्चों में देखने को मिलती है। TOF, जिसको शॉर्ट फॉर्म में TOF बोलते हैं, TOF is the commonest cyanotic congenital heart disease above the age of two years. It constitutes approximately 75% of all blue patients and uh, is one of the uh, conotruncal family of lesion. तो कोनोट्रंकल फैमिली ऑफ लीजन क्या हो गया? जो अयोटा और पल्मोनरी ट्रंक के बीच में सेप्टेशन होती है, अगर उस सेप्टेशन में जो है कोई प्रॉब्लम होती है, उस सेप्टम उस सेप्टेशन में कोई प्रॉब्लम है, इसके बीच में जो सेप्टम रहेगा, जो सेप्टम यहाँ बीच में इन दोनों के रहेगा, अगर उसमें कोई प्रॉब्लम होती है तो उसको बोलते हैं conotruncal family of heart lesions. तो Tetralogy of Fallot में भी जो है इस सेप्टम की ही बेसिकली प्रॉब्लम होती है। जैसे अदर जो conotruncal family of heart lesions है, जैसे ट्रंकस आर्टरियोसस है, इस तरीके के लीजन्स हैं, तो उसमें भी जो है उसको भी conotruncal family of heart lesions बोलते हैं। तो इसमें जो सेप्टम आयोटा और एस एच आयोटा और कोरोनरी ट्रंक जो है इनिशियली एक ही वेसल की तरह ग्रो करती है। Later on there is septation which makes aorta and pulmonary trunk और पल्मोनरी आर्टरीज जो है को सेपरेट करता है। This septation, अगर सेपरेशन नहीं होती है कई जगह पे तो there may be truncus arteriosus और दिस आयोटोपल्मोनरी फिस्टुला और कम्युनिकेशंस, और देयर में भी कि इनिशियली जो right ventricular outflow tract है वहाँ पे ये सेपरेशन नहीं होती है या इसमें कोई प्रॉब्लम है तो Tetralogy of Fallot को जनरेट करती है, जिसको हम आगे बात करेंगे। तो it is caused by anterior deviation of infundibular septum, जो हमने VSD में वेंट्रिकुलर सेप्टम की बात करी थी कि इनफंडिबुलर सेप्टम होता है जो आउटफ्लो को अलग करता है, जो राइट वेंट्रिकुलर आउटफ्लो और लेफ्ट वेंट्रिकुलर आउटफ्लो है उसको अलग करता है। मतलब कोरोनरी वाल्व से नीचे का जो सेप्टम है या आयोटिक वाल्व के नीचे का जो सेप्टम है उसको इनफंडिबुलर सेप्टम बोलते हैं, और उसका जो है वो anteriorly deviate, left ventricle is placed more posteriorly and right ventricle is placed more anteriorly. तो राइट वेंट्रिकल की तरफ जब इनफंडिबुलर सेप्टम खिसक जाता है, आगे आ जाता है, तो उस कारण से जो है Tetralogy of Fallot की पैथोलॉजी या उसकी जो components हैं वो बनते हैं।
इंसिडेंस की बात करें तो approximately it its incidence is 10 to 17%। तो कई स्टडीज़ में इवन 20% तक जो है CHD में Tetralogy of Fallot होता है, क्योंकि इसमें जो है लाइफ कॉम्पेटिबल है। अगर बहुत सीवियर पल्मोनरी स्टेनोसिस नहीं है तो बच्चे जो है यूजुअली एडोलसेंस तक आसानी से जा सकते हैं, तो इसलिए आ, इसका इंसिडेंस हमको ज़्यादा मिलता है। जैसे और साइनोटिक हार्ट डिजीज हैं, they may not be life compatible, और उनमें जो है इनिशियल जैसे ही बेबी पैदा होता है उसके कुछ कुछ दिनों में, कुछ महीनों में जो है डाई कर सकता है अगर कोई उसकी ट्रीटमेंट ना की जाए। तो इसलिए इसमें यहाँ पे इसलिए उसका इंसिडेंस ज़्यादा है, क्योंकि इसीलिए टू इयर्स की बात करी कि दो साल के बाद अगर बात करें तो most of the babies who are blue are due to tetralogy of Fallot. Gender की बात करें तो it is almost equal in both the genders. Risk factor की बात करें कि किन रिस्क फैक्टर्स के कारण Tetralogy of Fallot हो सकता है, तो एक तो कंजेनिटल रुबेला में Tetralogy of Fallot हो सकती है, डाउन सिंड्रोम, बच्चा डाउन सिंड्रोम का है तो डाउन सिंड्रोम में कॉमनेस्ट इज AVSD, हमने बात करी थी प्राइमम ASD या जिसको AVSD बोलते हैं, एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, या जो प्राइमम टाइप ऑफ ASDs हैं तो वो डाउन सिंड्रोम में कॉमनेस्ट होते हैं, और उनके अलावा जो Tetralogy of Fallot भी डाउन सिंड्रोम में मिल सकती हैं। अदर वन इज कि अगर मदर की एज ज़्यादा है कंसेप्शन के time, then there are also high risk of developing tetralogy of Fallot. अब बात करते हैं जो चार कंपोनेंट है, कौन से चार कंपोनेंट है जिससे इसका नाम जो है Tetralogy of Fallot पे आ, हुआ है। वो चार कंपोनेंट है। सबसे पहले तो आउटफ्लो ट्रैक्ट, ये right ventricular outflow tract है, this one is right ventricular outflow tract. तो यहाँ पे जो ये सेप्टम है ये एंटीरियरली प्लेस्ड हो गया है, which which results in right ventricular outflow tract obstruction. तो उसके ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है, ये पाथ नैरो हो जाता है, ये वाला एरिया नैरो हो गया है। तो वो सबसे मेन पैथो पैथोलॉजी है कि सेप्टम जो है, सेप्टम जो दोनों के बीच में पल्मोनरी ट्रंक और अयोटा के बीच में बनना था वो बना नहीं और वो एंटीरियरली डिस्प्लेस्ड हो गया, जिस कारण से जो है there is infundibular pulmonary stenosis. तो ये जो है पल्मोनरी वाल्व के नीचे के एरिया में स्टीनोसिस जो कि मोस्ट कॉमनेस्ट होता है इसमें 80 to 90%। Sometime it may also be associated with valve stenosis. तो पल्मोनरी वाल्व की स्टीनोसिस कम होती है इसमें, इन्फंडिबुलर एरिया जो है नैरो होने के कारण जो है मेन पैथोलॉजी होती है। तो right ventricular outflow tract obstruction उसी को बोलते हैं। Then sometime rarely it may be associated with pulmonary artery और branches of pulmonary artery obstruction और नैरोइंग और स्टीनोसिस।
तो ये तो हो गया कंपोनेंट वन कि पहला कंपोनेंट क्या है कि आउटफ्लो ट्रैक्ट ऑब्स्ट्रक्शन है। सेकंड कंपोनेंट क्या है कि जो आउटफ्लो ऑब्स्ट्रक्शन है और एंटीरियरली डिस्प्लेस्ड है इनफंडिबुलर सेप्टम, तो उस कारण से जो है there will be VSD. Most of the time VSD will be this subaortic के आयोटा के जस्ट नीचे जो इनफंडिबुलर डिस्प्लेस्ड है वहाँ पे होगा, but it can be membranous जो है पीछे भी हो सकता है, मेम्ब्रेनस पार्ट में भी हो सकता है, और इट कैन बी इंफ्राक्रिस्टल। तो क्रिस्टा सुप्रा वेंट्रिकुलरिस इनफंडिबुलर पार्ट ही कोई बोलते हैं, तो उससे नीचे जो है हो सकता है। तो VSD होगा, right ventricular outflow tract obstruction होगा। VSD के साथ साथ क्या होगा कि एंटीरियरली डिस्प्लेस हो गया है, जो आपका इन्फंडिबुलम है एंटीरियरली डिस्प्लेस हो गया जिसके पीछे आयोटा है, तो क्या होगा आयोटा भी उसके साथ आगे दिखेगी। जो आयोटा जो है लेफ्ट वेंट्रिकल की तरफ फेस करनी चाहिए थी वो थोड़ा सा राइट वेंट्रिकुलर की तरफ फेस कर रही है, जिसको कि बोलते हैं ओवरराइडिंग या डेक्स्ट्रोपोज्ड आयोटा, कि आयोटा थोड़ा सा राइट की तरफ आ गई है, राइट वेंट्रिकल की तरफ उसका मुंह दिख रहा है, दैट इज ओवरराइडिंग और डेक्स्ट्रोपोज्ड आयोटा। देन फोर्थ क्या है कि due to high systemic resistance या जो सिस्टमिक प्रेशर उस उसके अगेंस्ट जो है राइट वेंट्रिकल पुश कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे वाल्व कंस्ट्रिक्टेड है या इनफंडिबुलर कॉन्स्ट्रिक्शन है, नैरोइंग है, ऑब्स्ट्रक्शन है, तो उसके अगेंस्ट जो है प्रेशर लार्ज VSD के कारण दोनों वेंट्रिकल्स में ऑलमोस्ट सिमिलर प्रेशर होता है। इस कारण से जो है क्या होता है, राइट वेंट्रिकल जिसको आदत नहीं है या जो बना नहीं है हाई प्रेशर के अगेंस्ट ब्लड पंप करने के लिए, उसको हाई प्रेशर के अगेंस्ट ब्लड पंप करना है, तो धीरे धीरे concentric hypertrophy of right ventricle जो है इसमें हो जाती है। तो ये चार कंपोनेंट हमको याद रखने हैं Tetralogy of Fallot में कि जो इन्फंडिबुलर सेप्टम था वो थोड़ा सा आगे एंटीरियरली डिस्प्लेस्ड हो गया जब बन रहा था, जब सेप्टेशन पल्मोनरी ट्रंक और आयोटा की हो रही थी, जिस कारण से जो है फर्स्ट पार्ट तो यही हो गया कि इन्फंडिबुलर ऑब्स्ट्रक्शन हो गई, जितना इन्फंडिबुलर पार्ट बना था आउटफ्लो ट्रैक्ट की जितनी विड्थ होनी थी उतनी हुई नहीं उसकी। दूसरा एंटी डिस्प्लेसमेंट के कारण क्या होगा कि अप्रोक्सीमेशन नहीं हुआ उसका मस्कुलर सेप्टम के साथ, तो वहाँ पे VSD रह गया। थर्ड जो है आयोटा भी उसके साथ थोड़ा सा आगे आ गई, तो डेक्स्ट्रोपोज्ड आयोटा और ओवरराइडिंग आयोटा हो गई। फोर्थ जो इन पैथोजेनेसिस के कारण जो है राइट वेंट्रिकल को ओवरलोड हुआ, ज़्यादा काम करना पड़ा, उस कारण से जो है राइट ventricular hypertrophy होगी। तो ये फोर बेसिक पॉइंट्स जो है ये Tetralogy of Fallot को बनाते हैं या उसके कंपोनेंट हैं।
तो इसमें हम देख सकते हैं कि यहाँ पे अब यहाँ पे अगर ये जो है यहाँ पे आना चाहिए था, इस इनफंडिबुलर पार्ट ऑफ सेप्टम को यहाँ पे आना चाहिए था और जो है आयोटा फिर इस तरह से यहाँ को फेस करती है ऐसे। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि इनफंडिबुलर डिस्प्लेस्ड है, तो जिस कारण से ये वाला पार्ट जो है नैरो हो गया, जो इनफंडिबुलर आउटफ्लो ट्रैक्ट है this one gets narrow, there is VSD, there is dextroposed aorta. तो आयोटा की क्या हो गया, ओवरराइडिंग आयोटा हो गई, राइट वेंट्रिकल की तरफ उसका फेस हो गया। और लास्ट जो है क्या होता है, इसके कारण जो है हाइपरट्रॉफी मस्कुलर वॉल थिकनेस जो है राइट वेंट्रिकल की होगी। तो ये चार कंपोनेंट्स जो है Tetralogy of Fallot में होगी। But sometime tetralogy of Fallot may also have some other uh, coexisting uh, जो एनॉमलीज हैं, तो उनको वेरिएंट्स बोल सकते हैं कि वेरिएंट्स Tetralogy of Fallot के और क्या-क्या वेरिएंट्स हैं कि और क्या-क्या उसमें मिल सकता है। तो एक तो है कि ASD, ASD जो है 25% केसेस में है, ऑलमोस्ट हर फोर्थ केस में ASD भी उनमें रहता है, या फिर PFO रहता है, पेटेंट फोरामेन ओवेल रहता है, जिसको कि पेंटालॉजी, पांचवी पैथोजेनेसिस या पांचवी लीजन कंपोनेंट ये हो गया, तो इसलिए pentalogy of Fallot बोलते हैं उसको। Sometime there may be right sided aorta. Right sided aorta जो आयोटिक पोजीशन है, आयोटा का जो आर्क है, it becomes more right sided. जो है ऐसा आयोटा ट्रैकिया के लेफ्ट साइड से निकलती है, बट यहाँ पे आयोटा जो है ट्रैकिया के राइट साइड से आएगी, तो उस कारण से tracheobronchial tree will be shifted more towards left, उसको बोलेंगे राइट साइडेड आयोटा। जो जैसे कि इस एक्सरे पिक्चर में हमको दिख रहा है कि it is right sided aorta. ये आयोटिक आर्क की बात कर रहे हैं, इसको कंफ्यूजन ओवरराइडिंग या डेक्स्ट्रोपोज्ड आयोटा से नहीं करना है, जो कि आयोटिक वाल्व या आयोटिक जो फेस है वेंट्रिकल की तरफ उसकी बात करते हैं, जबकि यहाँ पे आयोटिक आर्क आयोटिक नक्कल की बात कर रहे हैं। तो 20 से 30% में राइट साइडेड आयोटा होती है। Then sometime overriding aorta, हम देख रहे थे कि राइट वेंट्रिकल की तरफ जो आयोटा का मुंह था, जो है इस तरह से पोजीशन थी और राइट वेंट्रिकल की वॉल ऐसे थी, तो there is some some position of aorta towards right ventricle. If this position exceeds 50%, 50% से ज़्यादा पार्ट जो है आयोटा का राइट वेंट्रिकल की तरफ फोर्स फेस करता है, then it is known as double outlet right ventricle. तो क्योंकि राइट वेंट्रिकल जो है तब दो आउटलेट वाला है, एक पल्मोनरी वेसल पल्मोनरी ट्रंक की आउटलेट है उसकी इन्फंडिबुलम के साथ, और दूसरा जो है आयोटा की आउटलेट है, तो इसको DORV पैथोलॉजी बोलते हैं उसको, फिर डबल आउटलेट राइट वेंट्रिकल।
देन अदर जो चीज़ें मिलती हैं most of the time there is aortic valve problems की बाइकस्पिड समटाइम यूनिकस्पिड या आयोटिक वाल्व इनकॉम्पिटेंस या प्रोलैप्स, इस तरह के लीजन्स जो है हमेशा उसके साथ एसोसिएटेड रहते हैं। और पिंक फैलेट उसको बोलते हैं जहाँ पे जो है aortic this pulmonary stenosis very less mild pulmonary stenosis है, जिसके कारण जो है एक बैलेंस्ड शंट होता है। Most of the time there may be left to right shunting of the blood, sometime there may be right to left shunting, तो बैलेंस्ड रहता है हमेशा शंट जो है राइट टू लेफ्ट। ऐसा साइनोटिक हार्ट डिजीज है तो शंट क्या होना चाहिए, राइट टू लेफ्ट की deoxygenated blood is entering systemic circulation, right to left shunt, तभी तो cyanosis होगी, तभी तो साइनोटिक हार्ट डिजीज बोल रहे हैं। बट जब जब स्टीनोसिस ज़्यादा नहीं है, जिस कारण से जो है राइट वेंट्रिकुलर प्रेशर बहुत हाई नहीं है और लेफ्ट से भी ब्लड कभी इधर आ जा रहा है राइट साइड, तो उसको बैलेंस्ड जो है TOF बोलते हैं और उसमें जो है cyanosis नहीं होती है, इसलिए उसको पिंक फैलेट जो है बोला गया है, पिंक TOF बोलते हैं उसको। हेमोडायनामिक्स की बात करें कि कब पिंक होगा या कब cyanosis प्रोड्यूस होगी, तो ये बात हमने लगभग कर ही ली है, फिर भी एक बार फिर से इसको डिस्कस करें कि जब जो है वीनस रिटर्न होगा through superior and inferior vena cava to right atrium, this will go into right ventricle and right ventricle के आगे फिर पैथोलॉजी शुरू होगी कि अगर जो पल्मोनरी स्टीनोसिस है, पल्मोनरी जो right ventricular outflow tract obstruction है वो बहुत ज़्यादा है, सीवियर है, सिग्निफिकेंट है, तो most of the blood will shunt into aorta, तो आयोटा को शंट करेगा और आयोटा को शंट करेगा तो deoxygenated blood will be going into systemic circulation. System से आया, ऑक्सीजनेशन हुई नहीं लंग्स में, फिर से सिस्टम में चला गया तो डीऑक्सीजनेशन, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है more and more deoxygenated blood जैसे जाएगा तो it will produce cyanosis. और इसमें जो है लाइफ कैसे सस्टेन रहती है, इसमें यूजुअली जो है क्या होता है फिर पीडीए होता है, पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस होता है। अगर बहुत सिग्निफिकेंट सीवियर पल्मोनरी स्टेनोसिस है कि पल्मोनरी वेसल्स में ब्लड जा ही नहीं रहा है, तो उस थ्रू राइट वेंट्रिकल, तो उसमें क्या होगा कि पल्मोनरी वेसल में ब्लड, लंग्स में ब्लड नहीं जाएगा तो जिंदा कैसे रहेगा, तो जिंदा रखने के लिए उसमें जो है डक्टस आर्टेरियोसस को पेटेंट रखना पड़ता है। आइदर जो है बॉडी की फिजियोलॉजी उसको रखती है, या तो फिर हम बाहर से प्रोस्टाग्लैंडिन देके अगर सीवियर TOF है और ऑपरेट अभी हमारे पास अवेलेबल नहीं है फैसिलिटी, तो उसमें जो है पीडीए होना जरूरी है। डक्टस आर्टेरियोसस डिपेंडेंट लीजन वो हो गया फिर।
Then अगर आउटफ्लो ऑब्स्ट्रक्शन जो है जिस right ventricular outflow obstruction ज़्यादा नहीं है, पल्मोनरी स्टेनोसिस ज़्यादा नहीं है, then there may be balanced shunt, जिसकी अभी मैं बात कर रहा था, लेफ्ट टू राइट भी हो सकता है, राइट टू लेफ्ट थोड़ा बहुत ब्लड जा रहा है, तो there will be more blood into lungs and this is known as pink और एसाइनोटिक Fallot. इफेक्ट्स क्या क्या होंगे फिजियोलॉजी में, क्या क्या इफेक्ट्स होंगे, क्या क्या चेंजेस आएंगे, तो मेन तो यही है कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जब टिश्यूज में जाएगा तो there will be tissue hypoxia and this hypoxia को कंपनसेट करने के लिए इसकी बात की कि डक्टस आर्टेरियोसस को पेटेंट रहना पड़ेगा, तो पीडीए में भी देयर और there may be development of collaterals into bronchial जो वेसल्स से collateral, sometime descending or ascending aorta may also give some collateral vessels to the uh, lungs, कि lungs को collateral दिया और वहाँ पे अगर PDA नहीं है तो collateral will maintain the supply of lungs, but वो उतनी ज़्यादा नहीं होगी कि वो जितना पल्मोनरी वेसल में जाना था या पल्मोनरी ट्रंक के थ्रू राइट वेंट्रिकल के थ्रू लंग्स में जाना था ब्लड उतना नहीं जाएगा, बट फिर भी थोड़ा बहुत ब्लड जाएगा जो कि थोड़ा ऑक्सीजनेट होके आएगा, तो cyanosis कम रहेगी, cyanosis होगी तो ज़रूर, बट वो जो है कंपनसेट करेगा अपने हाइपोक्सिया को। और ये दो चीज़ें तो हो गई सर्कुलेशन के लेवल पे, और थर्ड जो जो और मेजर है जिसके कारण आगे कॉम्प्लिकेशंस भी होती हैं वो है ब्लड के अपनी जो कंपोनेंट्स हैं उसमें चेंजेस, कि अगर ऑक्सीजन कम मिल रही है हमको तो हम आरबीसी का काउंट बढ़ा दें, कि ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी बढ़ा दें, तो उसमें क्या होगा, पॉलीसाइथीमिया। जहाँ भी जो है हाइपोक्सिया की कंडीशन होती है वहाँ पे chronic hypoxia will stimulate bone marrow and there will be more and more production of RBCs, तो पॉलीसाइथीमिया जो है इसमें होगा। Then एक कंडीशन होती है Cyanotic spells जो है इसमें होते हैं कि हमेशा cyanosis नहीं रहती है, सम सम पर्टिकुलर टाइम और पर्टिकुलर क्राइंग और फीडिंग में प्रेसिपिटेट cyanosis, तो उनको Cyanotic spells बोलते हैं। तो cyanotic spells usually they onset जो है एक से बारह साल के बीच में है, but most of the time they they occur before two years of the age, दो साल से पहले पहले जो है होना शुरू हो जाते हैं या हो जाते हैं, और पीक जो है सिक्स टू ट्वेल्व मंथ्स के बच्चे में रहती है। इसमें यूजली जो है फ्रिक्वेंसी और सीवियरिटी एज के साथ कम होती जाती है। तो अटैक कैसे होता है? यूजली जब बच्चा सुबह उठता है अर्ली इन the morning जो है।
उस टाइम विदाउट एनी प्रोवोकेटर कि कोई कोई कारण हमको समझ में नहीं आया कि एकदम से जो उसको इस तरीके से Cyanotic spell होने लग गए, या sometime this may be precipitated by any Valsalva manoeuvre which increases intrathoracic pressure like crying, feeding और डेफिकेशन, जिसमें जो है इंट्राथोरेसिक प्रेशर बढ़ रहा है तो उस कारण से जो हाइपोक्सिया बढ़ जाएगा। Hypoxia will result in increased rate and depth of respiration, जिस कारण से जो है इंट्राथोरेसिक प्रेशर बढ़ेगा तो पल्मोनरी स्टेनोसिस बढ़ेगी, पल्मोनरी वेसल्स में ब्लड कम जाएगा और सिस्टमिक रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगी। आप जो है एग्जर्शन कर रहे हैं, आप जो है रेस्पिरेटरी एफर्ट बढ़ा रहे हैं, सिस्टमिक रिक्वायरमेंट बढ़ रही है, ऑक्सीजनेशन हो नहीं रही है, तो प्रेसिपिटेट cyanosis प्रेसिपिटेट हो जाएगी। तो cyanosis प्रेसिपिटेट होगी और उस कारण से जो है क्या होगा, ऑक्सीजन जो है मिल नहीं रही है तो गास्पिंग जो है tissue hypoxia, brain hypoxia will cause gasping and slowly slowly जो है हाइपोक्सी ब्रेन जो इंसल्ट होगी तो उस कारण से लिम्पनेस या लॉस ऑफ बॉडी टोन और सिंकोप, और अगर हाइपोक्सिया सीवियर है तो कन्वल्जन्स may be there and sometime it may initial phase में जैसे ही हमने देखा कि वो जो है इंक्रीज रेट ऑफ डेप्थ और रेस्पिरेशन है तो कुछ मैन्यूवर जैसे नी चेस्ट पोजीशन है या ऑक्सीजन देना है, अगर वो चीज़ें हम कर पाए तो we can abort the spell, तो अबॉर्शन उस स्पेल का हम करा सकते हैं। बट अगर वो प्रोसीड कर गया और सीवियर इनफ है तो it it can result in convulsions और hypoxic damage to the brain which may result in neurological deficits, usually जो है हेमिप्लेजिया हो गया उस स्पेल से। सीवियर स्पेल्स में, माइल्ड मॉडरेट स्पेल्स में नहीं होता है, but severe spell can result in neurological deficit in the form of usually hemiparesis, और समटाइम बहुत ही सीवियर था तो death can also occur in this cyanotic spell. तो Cyanotic spell को आइडेंटिफाई करना और उसको जो मैनेज करना is very important in the patients of tetralogy of Fallot और इन्फेंट्स में जो है यूजुअली देखने को मिलता है। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की बात करें तो सिम्टम्स जो है अगर milder right ventricular outflow obstruction है तो उन उन कंडीशन में there may be CCF due to increased left right shunt. उसमें क्या होता है, लेफ्ट राइट शंट होता है और इन्फेंसी में, अर्ली इन्फेंसी में जो है इस तरह से more and more blood can be shunted to lungs and जो है वो लेफ्ट वेंट्रिकुलर ओवरलोड होने के कारण जो है it can result in CCF. Otherwise CCF जो है Tetralogy of Fallot में होता नहीं है क्योंकि आ, दो आउटलेट हैं राइट वेंट्रिकल को पुश करने के लिए ब्लड, और सीसीएफ जो है रेयर रहता है, Tetralogy of Fallot में सीसीएफ देखने को नहीं मिलता है।
Cyanosis usually is not present in infancy, late होता है, जैसे Cyanotic spell शुरू होते हैं वहाँ से cyanosis की कहानी शुरू होती है। Cyanotic spell जो है उन बच्चों में मिलते हैं जिनमें जो है माइल्ड cyanosis होती है, जिनमें सीवियर cyanosis होती है शुरू से ही, they usually develop squatting spells. आगे हम बात करेंगे squatting spell की भी। cyanosis कब प्रेजेंट होती है? जब ऑब्स्ट्रक्शन ज़्यादा होती है। माइल्ड में हमने बोला पिंक फैलेट होगा और मॉडरेट टू सीवियर ऑब्स्ट्रक्शन है तो cyanosis होगा। cyanosis जो है देखने को हमको सेंट्रल पेरिफेरल दोनों मिलेंगी, टोज में, फिंगर नेल्स में, लिप्स में, माउथ में, म्यूकस मेम्ब्रेन में, हर जगह जो हमको cyanosis मिल, मिलेगी। और क्रोनिक cyanosis के कारण जो है पेशेंट में look dusky blue skin with grey sclera और एंगॉर्ज्ड वेसल्स होती हैं। यूजली जो है वेसल्स जो है स्क्लेरा में एंगॉर्ज्ड होंगी, डस्की ब्लू स्किन होगी and chronic hypoxia will result in clubbing. तो clubbing जो है एक क्लासिकल फाइंडिंग रहती है कन, कन, जो साइनोटिक कंजेनाइटल हार्ट डिजीजेज होती हैं उनमें। और सिम्टम्स की बात करें तो थोड़ा सा बड़ा बच्चा है, थोड़ा चलने फिरने लग गया है तो सिग्निफिकेंट अगर cyanosis है तो जो हमने बात करी थी कि माइल्ड cyanosis है तो यूजुअली उसमें स्क्वेटिंग सॉरी उसमें TET spell, जो हमने Cyanotic spell बोले थे उनको हाइपर Cyanotic spell या TET spell या भी बोलते हैं, T E T TET spell जो है उनको बोलते हैं। जो Cyanotic spell की हमने बात की जो किसमें होंगे, माइल्ड साइनोटिक बच्चों में देखने को मिलते हैं TET spell या हाइपर Cyanotic spell. जबकि सिग्निफिकेंट अगर cyanosis है एट रेस्ट तो उनमें जो है यूजली क्या देखने को मिलेगा, dyspnea मिलेगा, एफर्ट इंटॉलरेंस मिलेगी कि वो कुछ काम नहीं कर पाएंगे, और स्क्वेटिंग पोस्चर्स जो है, squatting spell भी बोलते हैं कि बच्चा थोड़ा सा चल फिर लिया, खेल लिया तो उसके बाद क्या हो गया, उसकी cyanosis बढ़ने लग जाती है, तो वो क्या करता है, स्क्वेट कर लेता है, स्क्वेटिंग में बैठ जाता है। तो स्क्वेटिंग से क्या होता है, सिस्टमिक वैस्कुलर रेजिस्टेंस जो है बढ़ जाता है। जैसे ही एसबीआर बढ़ा तो, तो राइट वेंट्रिकल को और ज़्यादा जो है प्रेशर बढ़ाना पड़ेगा, उस प्रेशर के कारण जो है पल्मोनरी पल्मोनरी फ्लो बढ़ जाएगा, पल्मोनरी ब्लड फ्लो बढ़ जाएगा, सिस्टमेटिक आयोटा में जो ब्लड जा रहा था राइट वेंट्रिकल से वो कम हो जाएगा और पल्मोनरी बेड में ब्लड बढ़ जाएगा, जिससे कि cyanosis जो है इम्प्रूव कर जाएगी। तो थोड़ा सा खेलने से, चलने से जो है cyanosis जैसे बढ़ने लगेगी, dyspnea आने लगेगा, they will squat. तो वो बहुत क्लासिकल फाइंडिंग है टेट्रोलॉजी को आइडेंटिफाई करने के लिए कि जो है बच्चे थोड़ी थोड़ी देर में स्क्वाट कर रहे हैं, बैठ रहे हैं स्क्वाटिंग पोस्चर में, वो सेल्फ उनको पता लग जाता है कि ऐसे बैठने से मेरे को जो है थोड़ा सा आराम मिलेगा, ब्रीथलेसनेस कम हो जाएगा।
तो वो squatting spells बोलते हैं उनको। तो दो तरह से स्पेल्स हो गए, एक TET spell या जिसको बोलेंगे हाइपरसाइनोटिक स्पेल्स, जिसमें कि यूजली जब विदाउट एनी एफर्ट उनमें जो है वो स्पेल्स आते हैं और वो, वो प्रोग्रेस करते हैं। यहाँ पे इम्प्रूव होता है squatting spells जो है मोर सिग्निफिकेंट जहाँ पे cyanosis होती है उनमें होता है, जबकि TET spell माइल्ड जो cyanosis होती है उनमें होता है। ये आगे बताया भी है कि patient with mild cyanosis at rest are more prone to cyanotic spells, while significant cyanosis they are prone to squatting or uh, prone to or they they learn to uh, improve their cyanosis by squatting, squatting posture or squatting spell भी बोलते हैं उसको। Then other conditions or other symptoms will be failure to thrive, बच्चा ग्रोथ नहीं करेगा, milestone may be delayed, and uh, headache, irritability, vomiting, they, they, they are symptoms of complication की सीवियर हाइपोक्सिया हुआ, ब्रेन एब्सेस हो गया या पॉलीसाइथीमिया के कारण, थ्रोम्बोसिस के कारण जो है कॉम्प्लिकेशंस हुई, तो उनमें हेडेक, इरिटेबिलिटी या सीएनएस के साइंस मिल सकते हैं। एग्जामिनेशन की बात करें तो फेलियर टू थ्राइव तो हमको देखने से पता चल जाएगा कि तीन साल का है बट उसकी हाइट वेट कम है, चार साल का है तो उस हिसाब से उसका हाइट वेट नहीं है, फेलियर टू थ्राइव है। Then there will be central cyanosis, blue dusky skin की हमने बात करी, एंड there may be clubbing, तो clubbing जो है नेल्स में clubbing देखने को उसमें मिलेंगी। पल्स बीपी यूजुअली नॉर्मल रहता है और लेफ्ट जो प्रिकॉर्डियल एरिया है उसमें बल्ज होता है। तो right ventricle hypertrophy के कारण क्या होता है कि यूजुअली सॉफ्ट रिब केज के कारण लेफ्ट जो प्रिकॉर्डियल एरिया है वो उसमें जो है बल्ज मिल जाता है, तो प्रिकॉर्डियल बल्ज बोलेंगे, लेफ्ट प्रिकॉर्डियल नहीं, प्रिकॉर्डियल बल्ज होगा उसमें। Subcostal pulsation right ventricular hypertrophy के कारण सब कोस्टल पल्सेशन हमको विजिबल हो सकती हैं, पाल्पेट भी कर सकते हैं उनको। Then palpation में हमको थ्रिल मिलेगी, जो मर्मर्स हमको थर्ड फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में लेफ्ट sternal border पे मिलते हैं उसके कारण जो है वो थ्रिल भी होगी। तो वो मर्मर बेसिकली हमको इनफंडिबुलर जो ऑब्स्ट्रक्शन है वहाँ पे जो टर्बुलेंस क्रिएट हो रही है हाई प्रेशर के कारण, उस कारण से इजेक्शन टाइप ऑफ मर्मर जो है हमको पैनसिस्टोलिक मिलते हैं इसमें यूजुअली। वो भी डिपेंड करता है कि सीवियरिटी कितनी है। अगर मोर सीवियर है, जैसे Cyanotic spell में भी जो है ऑब्स्ट्रक्शन बढ़ती जाती है, जैसे cyanosis बढ़ेगी ऑब्स्ट्रक्शन इनफंडिबुलर बढ़ती जाएगी, तो उसमें जो है मरमर एक साइनोटिक बच्चे में, सीवियर साइनोटिक बच्चे में मरमर कम हुआ है जो कि पहले हेल्दी था या ठीक खेल रहा था, तो वो वो इंडिकेट करता है कि Cyanotic spell है, कि वहाँ पे इनफंडिबुलर obstruction हो गई है और वहाँ से ब्लड फ्लो ही नहीं हो रहा है, तो मरमर जनरेट नहीं होगा, तो वहाँ पे थ्रिल भी नहीं होगी। तो थ्रिल जो है यूजली वो उस मरमर के कारण होती है जिसकी हम यहाँ बात करेंगे। तो एस वन एस टू की बात करें ऑस्कल्टेशन में, तो एस वन एस टू जो है लगभग नॉर्मल होती है। S two usually it is single With soft P two. P two जो है क्योंकि पल्मोनरी वाल्व की डेवलपमेंट, पल्मोनरी अट्रीजिया में भी there, sometime pulmonary stenosis, annular stenosis, तो उस कारण से जो है पल्मोनरी वाल्व जो है सॉफ्ट साउंड प्रोड्यूस करता है, उतनी लाउड साउंड उसमें नहीं रहेगी। मर्मर की बात करें तो usually it is harsh murmur on second, third और third fourth intercostal space left to the sternum, and it is loud, associated with thrill, and it is ejection systolic murmur. Moderate में जो है वो पैन सिस्टोलिक कैटेगरी का हो जाएगा। माइल्ड में जो है इजेक्शन क्लिक के साथ शुरू होगा, थ्रू आउट हो सकता है सिस्टोल ना चले, माइल्ड ऑब्स्ट्रक्शन है, बट मॉडरेट में जो है वो more harsh and pansystolic category का हो जाएगा, एंड सीवियर में फिर अगेन जो है वो हमको साउंड जो है उसका नहीं सुनाई देगा, सॉफ्ट हो जाएगा। Rarely continuous murmur uh, may be heard and it is mostly due to prominent collateral. जो collateral uh, circulation um, uh, शुरू हो गया aorta और ब्रोंकियल ट्री की वेसल्स में, तो उस कारण से जो है कंटिन्यूस मर्मर, ये हमने पीडीए में बात की थी कि पीडीए में जो कंटिन्यूस मर्मर होता है it should be differentiated with collateral circulations. Severity बहुत आसान है असेस करने की। सीवियर cyanosis है indicate severe tetralogy of Fallot. Shorter murmur है with severe cyanosis, it always indicate severe tetralogy of Fallot. और अगर सीवियर एफर्ट इंटॉलरेंस है कि कुछ भी करने से उसकी सांस फूल रही है, एकदम से cyanosis बढ़ रही है, it also indicate severe tetralogy of Fallot. Severe effort intolerance also indicate severe tetralogy of Fallot. Complication cyanotic spells की हमने बात कर ही ली है, और उसकी सिकलीज जो है बहुत डेंजरस हो सकती हैं। अगर सीवियर Cyanotic spell है it can result in paresis, convulsions और समटाइम इवन डेथ। तो वो सिकलीज हो गई एक कॉम्प्लिकेशन के रूप में। Then cerebrovascular accidents और इवेंट्स जो कि इंक्रीज्ड विस्कोसिटी से होते हैं कि ब्लड थिकनेस बढ़ी हुई है due to polycythaemia, RBC count बढ़ा हुआ है तो उस कारण से ब्लड थिकनेस बढ़ी हुई है, जिस कारण से जो सीएनएस में साइनसिस हैं उनमें जो है थ्रोम्बोसिस होने के चांसेस होते हैं। Then syncope और death from infundibular hypertrophy, severe hypertrophy के कारण जो है sudden death due to conduction problems और समटाइम वेंट्रिकुलर टैकीकार्डियाज और सीवियर आउटफ्लो ऑब्स्ट्रक्शन जिसमें कि पीडीए है नहीं, कोलेटरल डेवलप नहीं हुए हैं, उनके कारण भी जो है सिंकोप और डेथ के चांसेस होते हैं। सेरेब्रल एब्सेस सब बहुत रेयर देखने को मिलते हैं, but They may be due to ischemic insult और मे बी थ्रोम्बोसिस के कारण हो जाए। आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया एक क्लासिकल फाइंडिंग होती है इसमें कि एच बी आपका ठीक है, आरबीसी काउंट आपका ठीक है, but still we we say that it is iron deficiency anaemia, क्योंकि साइनोटिक हार्ट डिजीजेज में जो एच बी की रेंज है वो नॉर्मल से ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ पे cyanosis है और cyanosis हाइपोक्सिया के रिस्पॉन्स में जो है एच बी ज़्यादा होना चाहिए, और अगर आयरन डेफिशिएंट है बच्चा तो उतना एच बी वो बढ़ा नहीं पाता। अगर एक नॉर्मल बेबी में थर्टीन हम मान रहे हैं कि थर्टीन से ऊपर होना चाहिए, तो वहाँ पे फिफ्टीन या सिक्सटीन के आसपास होना चाहिए, उससे ऊपर होना चाहिए, और उसमें थर्टीन ही आ रहा है। ऐसा बात करें तो एनीमिक नहीं है, but cyanotic congenital heart disease के परिप्रेक्ष्य में देखें तो उसको जो है हम एनीमिया बोलेंगे, और उसका मोस्ट ऑफ द कारण जो है most of the time cause होता है आयरन डेफिशिएंसी, क्योंकि more iron is required to produce more RBCs, और उतना आयरन अगर मिल नहीं रहा है तो normal HB and normal RBC count के बावजूद भी उसको जो आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया डेजिग्नेट किया जा सकता है। देन इन्फेक्टिव endocarditis, जो जो जहाँ ब्लड फ्लो कम है, इन्फंडिबुलर एरिया है, पल्मोनरी वेसल्स हैं, पल्मोनरी वाल्व है, वहाँ पे जो है यूजुअली endocarditis के चांसेस रहते हैं। एपिलेप्सी अगर इस्चेमिक इंसल्ट के कारण कोई पर्टिकुलर फोकल एरिया जो है नेक्रोज कर गया, उस कारण से एपिलेप्सी हो सकती है। सीसीएफ रेयर होता है, माइल्ड में इन्फेंसी में हो सकता है, माइल्ड जो पिंक TOF होता है उसमें इन्फेंसी में सीसीएफ हो सकता है, अदरवाइज सीसीएफ जो है Tetralogy of Fallot में देखने को नहीं मिलता है। प्रोटीन एनर्जी मालन्यूट्रिशन और फेलियर टू थ्राइव तो बात हुई थी। एरिथमिया जो है एक लाइफ थ्रेटनिंग कॉम्प्लिकेशन इसमें होती है। डायग्नोसिस की बात करें तो it is based on clinical assessment as well as investigation. तो क्लिनिकली हमने देखा कि cyanosis है, पैनसिस्टोलिक जो है मरमर है थर्ड फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में, जो कि इजेक्शन टाइप का है और थ्रिल से एसोसिएटेड है, there are history of squatting और Cyanotic spells, तो वहाँ पे हमको आसान हो जाएगा। फिर भी कुछ इन्वेस्टिगेशंस जो हम कंफर्मेटरी कराने के लिए कराएंगे, जैसे एक्सरे है, तो एक्सरे में यूजली जो है जो diagnostic रहता है इसमें Boot shaped heart की बात की जाती है। Boot shaped heart की बेसिकली क्या होगा, उसमें हार्ट का साइज जो है नॉर्मल रहेगा, but as such right ventricular hypertrophy है तो जो अपेक्स वाला एरिया है राइट वेंट्रिकल की हाइपरट्रॉफी के कारण वो जो है अपलिफ्टेड रहता है, डायफ्राम से दूर रहता है, ऊपर रहता है एज सच, और बेस नैरो होता है। यहाँ पे बेस ये तो बहुत बड़ा दिखाया, बेस नैरो हो जाता है, है ना, ड्यू टू कॉन्केविटी प्रोड्यूस हो जाती है लेफ्ट हार्ट बॉर्डर में, क्योंकि जहाँ पल्मोनरी वेसल रहनी थी, पल्मोनरी वेसल में ब्लड कम जा रहा है तो वो जो है वो, वो जो कन्वेक्सिटी प्रोड्यूस करते थे वो नहीं होंगी, और कॉन्केविटी जो है अपर एरिया में जिसको बेस ऑफ द हार्ट बोलते हैं वहाँ कॉन्केविटी होगी। और right ventricular hypertrophy के कारण अपलिफ्टेड सा जो है अपेक्स रहेगा, जिससे कि उसकी जो शेप है और समटाइम राइट साइडेड जो है एओर्टिक आर्क जिसकी हमने पहले बात करी, तो उस कारण से जो उसकी शेप जो है डच शू के कारण आ, बोलते हैं इसको कोयर एंड सेबोट, और boot shaped heart, boot shaped heart जो एक्सरे में क्लासिकल फाइंडिंग होती है। और पल्मोनरी वेसल्स जो है की पैथोलॉजीज रह सकती हैं, ब्लड फ्लो कम होने के कारण जो है ओलिगेमिक पल्मोनरी फील्ड रहेंगी, पल्मोनरी वेसल्स में ब्लड कम दिखेगा। तो this is boot shaped heart. यहाँ पे यहाँ पे पल्मोनरी वेसल्स होती हैं, यहाँ पे पल्मोनरी ट्रंक देखने को देखने को मिलती है, बट यहाँ पे है नहीं। तो कनकेविटी और यहाँ अपटर्न्ड है, तो कुछ ज़्यादा ही दिख रहा है इसमें, अपटर्न्ड अपेक्स है, हल्का सा कार्डियोमेगाली दिख रही है, बट यूजली जो कार्डियोमेगाली होती नहीं है ऐसे, इतना का हार्ट इसमें जो है ऐसे हार्ट दिखेगा एक्सरे में, इस तरी, इस तरीके का हार्ट जो हमको मिलेगा। और पिक्चर क्वालिटी अच्छी नहीं है, बट इस तरीके का मिलेगा तो उसको हम जो है बोलते हैं boot shaped heart in tetralogy of Fallot. ECG की बात करें तो right ventricular hypertrophy है तो राइट एक्सिस डेविएशन होगा, डोमिनेंट आर वेव मिलेंगी, RSR पैटर्न मिल सकता है प्रिकॉर्डियल लीड में। बेसिकली बी वन और बी थ्री आर में जो है पॉजिटिव टी वेव्स या RSR पैटर्न या प्रोमिनेंट आर वेव्स मिलती हैं। और ऐसा जो right ventricular hypertrophy है तो राइट एट्रियल प्रेशर बढ़ा हुआ रहता है, इस कारण से पीक्ड पी वेव। तो ये तीन चार पैथोलॉजीज हमने बात कर ली है आज तक कंजेनिटल हार्ट डिजीज की। तो पी वेव का ध्यान आना चाहिए, पी वेव टॉल हैं तो right atrial dilatation, T wave P wave sorry P wave notched है या बाइफेजिक है तो लेफ्ट एट्रियल डायलिटेशन। तो ये ध्यान रखना है कि लेफ्ट एट्रियल पैथोलॉजी में इसकी तरह पी वेव मिलती है, जबकि राइट एट्रियल पैथोलॉजीज में या डायलिटेशन में इस तरह की पी वेव मिलेगी। और देखते कहाँ बी वन और सेकंड लीड में यूजली जो है पी वेव देखते हैं। तो पी वेव की पैथोलॉजी देखने को मिल सकती है, मेनली जो है RSR पैटर्न और prominent R wave in B one जो है देखने को मिलेगी। इकोकार्डियोग्राफी से जो है आइडेंटिफाई हो जाएगा, टू डी इको से हमको जो जो भी हमने कंपोनेंट्स की बात करी थी वो सारे जो हमको आइडेंटिफाई हो जाएंगे।
ये ECG है, ECG में देखिए यहाँ B1 में आप देख सकते हैं कि प्रोमिनेंट आर वेव्स हैं, कितनी बड़ी बड़ी आर वेव्स जो हैं इसमें। RSR पैटर्न तो इसमें बहुत क्लियर नहीं दिख रहा है, बट प्रोमिनेंट आर वेव जो है इसमें देखने को मिल रही है। कैथेटराइजेशन यूजली तब रिक्वायर्ड होता है जब हमको लगता है कि कॉर्नरी आर्टरी एबेरेंट हैं या इन्फंडिबुलम से होके जा रही हैं, क्योंकि सर्जरी के दौरान इन्फंडिबुलम जो है उसमें रिपेयर करना है तो उसमें कॉर्नरी आर्टरी को इंजरी हो सकता है, जिस कारण से जो है एमआई हो सकता है उसमें। तो उस कंडीशन में या फिर जहाँ पे हमको पल्मोनरी वैस्कुलर जो स्ट्रक्चर है उसका पता नहीं है, उन कंडीशन में हमको कैथेटराइजेशन की ज़रूरत होती है। नॉर्मल हेमोग्राम में एचबी में एनीमिया रूल आउट करने के लिए, जैसे IDA की बात कर रहे थे हम, पॉलीसाइथीमिया जो है देखना है, टोटल आरबीसी या पेरिफेरल ब्लड स्मीयर में आरबीसी का साइज कि जैसे माइक्रोसिटिक होता है आयरन डेफिशिएंसी में, वो है कि नहीं है, उस, उसके लिए हम जो है करा सकते हैं। मैनेजमेंट की बात करें तो <clears throat> मेडिकल मैनेजमेंट जो है बेसिकली Cyanotic spells को प्रिवेंट करने के लिए और जनरल कंडीशन सुधारने के लिए जो है जनरल ट्रीटमेंट की जाती है। तो जनरल ट्रीटमेंट में balanced diet to promote health, oral iron prophylaxis, IDA iron deficiency anaemia को प्रिवेंट करने के लिए, इन्फेक्टिव endocarditis के लिए prophylaxis जो हम बार बार बात करते हैं, टॉन्सिलेक्टोमी, एडनाइडोक्टोमी या यूटीआई या टूथ एक्सट्रैक्शन में जो एंटीबायोटिक का प्रोफाइलैक्टिक यूज़ करना जो है। Then prevention of dehydration, dehydration में प्रेसिपिटेट Cyanotic spells और Cyanotic spells में डिहाइड्रेशन को करेक्ट करना जो है जरूरी है, और dehydration can also increase viscosity of the blood which can result in thrombosis. Brain में थ्रोम्बोसिस हो सकता है, थ्रोम्बोसिस से एब्सेसिस हो सकते हैं, तो डिहाइड्रेशन भी इसमें जो प्रिवेंट करना है, डिहाइड्रेटेड नहीं होना चाहिए बच्चा। Then oral propranolol to prevent cyanotic spells, इसकी एफिकेसी कितनी है बहुत डाउटफुल है, बट यूजुअली जो है Cyanotic spells में प्रोप्रानोलोल दिया जाता है। प्रोप्रानोलोल जो बीटा एड्रेनर्जिक ब्लॉकर है, जिस कारण से जो पेरिफेरल वैस्कुलर रेजिस्टेंस को जो है बढ़ा के पल्मोनरी ब्लड फ्लो को बढ़ाता है। और treatment of infections, brain abscess, epilepsy, जो भी एसोसिएटेड कंडीशंस हैं उसमें उन सब की मेडिकल ट्रीटमेंट करनी है। और कई बार फ्लेबोटोमी हमको Cyanotic spell की हमने अलग से ट्रीटमेंट की बात नहीं की, बट उसमें जो है कुछ चीज़ें शायद आगे होंगी। तो फ्लेबोटोमी जो है एक उसमें है, फ्लेबोटोमी में हम कुछ जो है ब्लड निकालते हैं वेसल से, वेन से, जब जब Cyanotic spells हैं या थिकनेस बढ़ी हुई है, थ्रोम्बोसिस हो रहा है, तो उनमें जो हम ब्लड टेक आउट करते हैं और उसकी जगह पे हम एनएस या एल्बुमिन दे देते हैं जिससे कि ब्लड की विस्कोसिटी कम की जा सके। तो यहाँ पे Cyanotic spell की बेसिक ट्रीटमेंट की बात करी है। तो इसमें जो है नी चेस्ट पोजीशन बोला है कि एब्डोमेन पे लिटा के, तो पीठ पे लिटाया है बट एब्डोमेन पे लिटा के आप नी चेस्ट जो है पोजीशन देनी है, जैसे इस इसमें किया है। ये पर्टिकुलर नी चेस्ट पोजीशन से क्या होता है, जैसे स्क्वाट करता है बच्चा, जो छोटा बच्चा है वो स्क्वाट नहीं कर रहा है नी पोजीशन, और उस टाइम वो जो है सिंकोप में है, बेहोश है, तो उनमें जो है अब नी चेस्ट पोजीशन से क्या करेंगे, उससे आपको एक तो वीनस रिटर्न बढ़ेगा, राइट वेंट्रिकुलर जो वॉल्यूम है वो बढ़ जाएगा, दूसरा पेरिफेरल रेजिस्टेंस जो है सिस्टमिक वेसल्स का बढ़ेगा, एसवीआर बढ़ेगा, तो more and more blood will go into pulmonary vessels, जिससे कि जो है ऑक्सीजनेशन के लिए ज़्यादा ब्लड जाएगा तो नेचुरली जो है cyanosis कम होगा। तो Cyanotic spells में जो सबसे बड़ी ध्यान देने वाली चीज़ है कि थोड़ा सा चेस्ट से कपड़ा जो है हटा लें, टाइट क्लोथिंग्स ना हो, और दूसरा जो है उसमें जो घर में कर सकते हैं हम, जैसे Cyanotic spells हो रहा है शुरू, तो उसमें नीचे नी चेस्ट पोजीशन उसको बच्चे को देनी है। ऑक्सीजन एडमिनिस्ट्रेशन कंट्रोवर्शियल है क्योंकि ऑक्सीजन का कोई लेना देना इसमें रहता नहीं है, पर फिर भी ऑक्सीजन एडमिनिस्ट्रेशन दें ताकि जो जो ब्लड जा रहा है पल्मोनरी वेसल में वो हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजनेट होके आए। बच्चा जो है इसमें इरिटेबल रहता है, क्राई करता है, उसकी ब्रीदिंग रेट बढ़ी रहती है, उसको काम डाउन करना जो है सबसे ज़रूरी है, क्योंकि ब्रीदिंग रेट से या इंक्रीज इंट्राथोरेसिक प्रेशर से जो है पल्मोनरी वेसल्स में ब्लड कम जाएगा, तो उस चीज़ को काम डाउन करने के लिए मॉर्फिन का यूज जो है यूजुअली इसमें किया जाता है अबॉर्ट करने के लिए। Cyanotic spells can result in even death, तो उसको अबॉर्ट करने के लिए मॉर्फिन जो है सबक्यूटेनियस हम पॉइंट वन मिलीग्राम पर केजी दे सकते हैं। देन जो सीवियर cyanosis है, cyanosis के साथ साथ जो है, cyanosis का मतलब ऑक्सीजन सेचुरेशन कम हुई है, तो एनारोबिक मेटाबॉलिज्म वहाँ पे हो रहा है, बच्चा क्राई कर रहा है, एक्सर्शन कर रहा है, बहुत ज़्यादा ब्रीथ कर रहा है, जो हम पहले बात करी कि एक्सर्शन हो रही है उसको, उस कारण से जो क्या होता है मेटाबॉलिक एसिडोसिस उसको होने लग जाती है एनारोबिक उससे, और इस कारण से जो पल्मोनरी रेजिस्टेंस एसिडोसिस में हमेशा बढ़ता ही है, तो उस उसको जो है ठीक करने के लिए हमको सोडियम बाइकार्बोनेट देना बहुत ज़रूरी है। इसमें रिफ्रैक्टरी एसिडोसिस होती है तो उसको ट्रीट करना बहुत ज़रूरी रहता है, तभी हम जो Cyanotic spell को अबॉर्ट करवा पाते हैं। देन प्रोप्रानोलोल भी Cyanotic spell के दौरान भी दी जा सकती है, एक तो प्रिवेंशन के लिए है, एक जो है उसके दौरान भी दी जा सकती है, या sometime vasopressor agents which will increase systemic vascular resistance, जिसमें कि फिनाइलेफ्रिन जो है आईवी फिनाइलेफ्रिन यूजुअली यूज की जा सकती है। आईवी ग्लूकोज एक तो जो है उसके मेटाबॉलिज्म को स्टेबल करने के लिए, दूसरा जो है।
आप जो है थोड़ा ब्लड डाइल्यूट करने के लिए। Then correction of anaemia जो कि प्रेसिपिटेट करा सकता है समटाइम cyanosis को, इसलिए। Then definitive treatment या सर्जिकल ट्रीटमेंट की बात कर रहे हैं, वो तो एपिसोड की Cyanotic spell की ट्रीटमेंट या जनरल ट्रीटमेंट की बात करी, तो सर्जिकल ट्रीटमेंट में दो तरह से सर्जरीज की जा सकती है। एक क्यूरेटिव है कि आपने पूरा क्योर कर दिया और जो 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 भी डिफेक्ट्स थे उनको ठीक कर दिया, या फिर दूसरा है कि आ, बच्चा बहुत छोटा है, क्यूरेटिव सर्जरी के लिए एलिजिबल नहीं है, तो वहाँ पे हम जो है लेस रिस्क वाली सर्जरीज करते हैं जिसको कि palliative सर्जरी बोलते हैं, जिसमें कि आपने क्योर नहीं किया but by anastomosing systemic artery, mostly subclavian artery, right side की राइट पल्मोनरी आर्टरी से और लेफ्ट की लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी से जोड़ देते हैं, जिससे कि पल्मोनरी ब्लड फ्लो बढ़ता है। पल्मोनरी ब्लड फ्लो बढ़ेगा तो more and more oxygenated blood will return to left atrium and that will improve the condition. तो ग्रोथ बढ़ेगी, साइनो Cyanotic spells घट जाएंगे, तो उसके लिए palliative थेरेपी करेंगे। बट इसमें हमने ट्रीटमेंट क्योर नहीं किया, जो भी पैथोजेनेसिस थी उसको करेक्ट नहीं किया, तो उसको करेक्ट करने के लिए corrective surgeries जो है जरूरी है। और corrective surgeries में यूजली जो है पैच लगा देते हैं, पैच से VSD को बंद कर दिया, और जो पल्मोनरी या Infundibullar hypertrophy थी जिससे ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा था यहाँ पे, उसको रिसेक्ट कर दिया, इन्फंडिबुलम मसल को रिसेक्ट करके और पल्मोनरी वाल्व को रिफैशनिंग कर दिया, रिपेयर कर दिया, तो वो क्यूरेटिव सर्जरी होती है। सर्जरी में have some complications like left ventricular failure हो सकता है या हार्ट ब्लॉक। जब हम इस एरिया में काम कर रहे हैं तो बंडल ऑफ his और Purkinje fibres, bundle of His और एवी नोड यहाँ पे है, तो उनकी इंजरी के कारण कंप्लीट हार्ट ब्लॉक या कोई एक ब्रांच इन्वॉल्व होने से राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक, या sometime there may be remaining residual VSD और पल्मोनरी स्टेनोसिस रह जाए, और कभी-कभी जो है इन्फेक्शन भी पोस्ट सर्जिकल उसमें जो पीरियड में हो सकता है। तो ये कुछ कॉम्प्लिकेशंस हैं। हाउएवर जो क्यूरेटिव सर्जरीज हैं, corrective surgeries हैं, they are no now more favoured, कि जो है उन उनको जो है ज़्यादा फेवर करते हैं हम, क्योंकि वो बहुत छोटी एज से ही आ, की जा सकती है। आइडियल एज जो है फाइव टू टेन मंथ या ट्वेल्व मंथ के बीच में रहती है, बट इवन नियोनेट्स में भी जो है corrective सर्जरी हम की जा सकती है। तो ये था सारा Tetralogy of Fallot के बारे में था, जिसमें सर्जिकल सर्जरी की एज जो आइडियल सर्जरी की एज हमेशा याद रखनी है कि VSD में कब है, पीडीए में कब है और Tetralogy of Fallot में कब है, एएसडी में कब है। दूसरा एक बात इसमें छोड़ दी हमने जब पीडीए की बात आई तब, कि सीवियर अगर Tetralogy of Fallot है और सर्जरी के ऑप्शन हमारे पास नहीं है तो नियोनेटल लाइफ में ही जो है बच्चा कोलैप्स कर सकता है, सर्कुलेटरी फेलियर में जा सकता है। तो वहाँ पे डक्टस आर्टेरियोसस जब क्लोज हो रहा होता है तब वो लक्षण आते हैं। तो आ, उसको करेक्ट करने के लिए we have to give prostaglandins to keep this ductus arteriosus patent so that pulmonary vascular जो ऑब्स्ट्रक्शन है, पल्मोनरी स्टेनोसिस है, उसको कंपनसेट करने के लिए जो पल्मोनरी वैस्कुलर जो पल्मोनरी बेड में ब्लड फ्लो है उसको मेंटेन करने के लिए डक्टस आर्टेरियोसस को मेंटेन करना होता है। और इस कारण से जो है हमको बाहर से प्रोस्टाग्लैंडिन देनी होती है अगर डक्टस आर्टेरियोसस क्लोज कर रहा है तो। तो एक वो चीज़ रह गई थी। तो इस स्लाइड को इसलिए डाला है कि ये आप पढ़ेंगे इसको और बताएंगे कि इसका डायग्नोसिस क्या है और कैसे इसको मैनेज करना है, ट्रीटमेंट कब करनी है कब नहीं करनी है। और ये सब लोग जो है कमेंट बॉक्स में इसको जो जो भी पढ़ेगा, जो जो भी सुनेगा, इसको इस, इस केस को जो है करके कमेंट बॉक्स में इसका डायग्नोसिस लिखना है। This is all about congenital heart disease. उतने भी जो है टफ नहीं है, थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आसान चीज़ें हैं। हमने चार ही इसलिए चार ही पैथोलॉजी की बात की जो मोस्ट कॉमनेस्ट पैथोलॉजीज हैं कंजेनाइटल हार्ट डिजीज़ में, VSD, ASD, PDA and TOF. तो ये चार जो हैं आपको बेसिक इनका पता होना चाहिए कैसे जो है क्लिनिकली हमने इनको आइडेंटिफाई करना है, कौन कौन से मर्मर्स होते हैं, सर्जरी कब करनी है, या पर्टिकुलर जो है कोई साइन एमसीक्यू में पूछा जा सकता है कि Boot shaped heart कब मिलेगा, या VSD में ECG की फाइंडिंग्स क्या होंगी, या रिकरेंट निमोनिया कब होता है, ASD की मोस्ट लाइकली डायग्नोसिस कौन सी एज में होगा, PDA में मेडिकल ट्रीटमेंट क्या है। तो इस तरीके से जो है कुछ एमसीक्यूज बन सकते हैं। तो इसके साथ ही जो है CHD कंप्लीट होता है। अब आगे हम जो है नेक्स्ट कोई न्यू टॉपिक लेंगे, जैसे कि जो भी आगे सिलेबस में होगा। तो thank you, thank you all.